हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत करती हूं मैं लाली वर्मा आप सभी का magnet brains Hindi medium पर। प्यारे बच्चों, आशा भी करती हूं कि आप सभी होंगे स्वस्थ, खुश और प्रसन्न। अच्छा, एक और बात बताओ आज कि आप मुझे ये बताओ कि आप कहाँ रहते हैं, आप कौन से शहर या कौन से गांव में रहते हैं, वहाँ का वातावरण कैसा है, वहाँ आप पढ़ने कब जाते हैं, कौन से विद्यालय जाते हैं जो आपके गांव या घर से कितनी दूर है, और पढ़ने में कौन-कौन से विषय आप अपने स्कूल में पढ़ते हो और कौन-कौन से विषय आप Magnet Brains पर पढ़ते हो। मुझे बिल्कुल सही सही जानकारी चाहिए आप सभी से। मैं चाहती हूं कि आप मुझे खुलकर बताएं कि आपको Magnet Brains पर पढ़ना कैसा लग रहा है, कक्षा आठवीं की हिंदी को पढ़कर कैसा लग रहा है, लाली मैडम से मिलकर कैसा लग रहा है। मैं जानना चाहती हूं प्यारे प्यारे बच्चों के अनुभव, तो प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। Magnet Brains के माध्यम से हम और आप जुड़े हैं। Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कक्षा सातवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन 100% शत प्रतिशत फ्री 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 प्रोवाइड करता है, जिसमें किसी भी तरह का कोई चार्ज नहीं लिया जाता। तो मेरे प्यारे बच्चों, अपने मित्रों को लिंक शेयर करो ताकि वे भी पढ़ सकें बेस्ट ऑनलाइन फ्री एजुकेशन। अब हम चलते हैं अपने इस Video की तरफ। हमने अपनी पाठ्य पुस्तक किसलय का पार्ट 17 शुरू कर दिया है, जो लिखा है अरुण कमल जी ने। नाम है khushboo rachte hain haath. जिसने Previous Video देख लिया है उनको भली भांति पता है कि khushboo rachte hain haath अर्थात कवि क्या कहना चाहते हैं। क्या मुझे कोई बताएगा कि khushboo rachte hain haath के माध्यम से क्या कहानी बताई है? कविता में कौन सी कथा है? कविता में कथा है उन व्यक्तियों के बारे में जो बहुत कहीं गली कूचों में रहते हैं, नालों के पार रहते हैं, कूड़े करकटों के ढेर के निकट रहते हैं, जो बूढ़े, जो अनुभवी, जो बच्चे और युवतियां साथ में काम करते हैं, जो स्वयं तो ऐसी दुर्गंध जगह या यूं कहें ऐसी बदबूदार जगह में रहते हैं, लेकिन सबके घरों में खुशबू बिखेरते हैं, अगरबत्तियों का निर्माण करने वाले लोग। चलो अब हम देखते हैं पहले प्रश्न की ओर। खुशबू रचने वाले हाथ कैसी परिस्थितियों में रह रहे हैं? जो दूसरों को खुशबू, दूसरों के लिए खुशबू फैलाते हैं, वे स्वयं कैसी जगह रह रहे हैं? हम्म, बताइए।
खुशबू रचने वाले हाथ, अर्थात जो लोग अगरबत्तियां बनाकर संसार को खुशबू प्रदान करते हैं, सुगंध प्रदान करते हैं, वे स्वयं कहाँ रहते हैं बेटा? पढ़ा था हमने। वे लोग विषम परिस्थितियों में, विषम परिस्थितियां अर्थात विपरीत, विपरीत, विषम का अर्थ विपरीत परिस्थितियों में रहते हैं। उनके टोले या मोहल्ले तथा जो आ, गली हैं, जो उनके घर हैं, वो गली गंदगियों से भरे हैं। उनके वस्त्र भी प्रायः मैले और कुचैले होते हैं। स्वयं दुर्गंध में रहते हैं और हम सबके घरों में खुशबू बिखेरते हैं। आपने वो कहावत तो सुनी ही होगी, दीपक तले अंधेरा। दुनिया को रोशन करने वाला सूरज स्वयं जलता रहता है। तभी तो कहा गया है कि यदि सूरज की तरह चमकना है तो सूरज की तरह जलना भी होगा। जो दुनिया के घरों में खुशबू बिखेरते हैं वो स्वयं दुर्गंध में रहते हैं। ये है इनके पीछे की कहानी। तो अरुण कमल जी ने इस कविता के माध्यम से हम सबको यही बताने का प्रयास किया है कि हमें किसी भी प्रकार से किसी भी व्यक्ति को कम या छोटा नहीं आंकना है। हमें किसी भी प्रकार से किसी भी प्रकार से किसी के प्रति उपेक्षित भाव नहीं रखना है। सबके प्रति मानवता का भाव अपनाते हुए सबके साथ सम्मान पूर्वक व्यवहार करना होगा। कहाँ कहाँ से हम एक दूसरे पर निर्भर हैं। हम कदापि ये नहीं कह सकते कि मुझे किसी की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम सुबह उठने से लेकर रात के सोने तक दूसरों के कार्यों पर निर्भर रहते हैं। हम सुबह उठे, हमने मंजन किया, ब्रश कहाँ से आया, मंजन कहाँ से आया, पानी, बाल्टी, ये सब कहाँ से आया? यदि मजदूर ना होते तो धनी वर्ग सुखी ना होता, बिल्कुल संपन्न ना होता। यदि निम्न वर्ग नहीं होता तो उच्च वर्ग भी नहीं होता। निम्न वर्ग है तभी उसको उच्च वर्ग कहा गया है। यदि सब समान होते तो कुछ नहीं होता और पता नहीं दुनिया कैसी होती। इसलिए जो जैसा है हमें हर हाल में हर एक व्यक्ति का सम्मान करना होगा। अगला प्रश्न है, khushboo rachte hain haath से क्या तात्पर्य है? हाँ, ये भी सही है कि कविता का शीर्षक khushboo rachte hain haath क्यों रखा गया।
हम्म बताइए क्यों रखा गया? तो khushboo rachte hain haath से तात्पर्य है खुशबूदार विविध प्रकार की अगरबत्तियां बनाने वाले लोग। khushboo rachte hain haath का अर्थ है विभिन्न प्रकार की खुशबूदार अगरबत्तियां बनाने वाले हाथ। अब हाथ अर्थात लोग, जो लोग रहते तो ऐसे स्थानों पर हैं जहां सामान्य व्यक्ति एक पल के लिए भी ठहर नहीं सकता। सामान्य व्यक्ति एक पल के लिए भी ठहर नहीं सकता। वे व्यक्ति दूसरों के घरों में खुशबू फैलाते हैं। अच्छा, आप मुझे बताओ, आपने कौन-कौन सी अगरबत्तियों के नाम सुने हैं? हम्म, और कौन-कौन सी अगरबत्तियों का इस्तेमाल किया है? जैसे गुलाब, ठीक है, मोगरा, हम्म, रात रानी, ठीक है, और चमेली, बिल्कुल, और, और भी बताइएगा कमेंट में लिखकर। अब है आपके विचार से इस कविता का मुख्य उद्देश्य क्या हो सकता है? बहुत अच्छा प्रश्न है कि इस कविता का मुख्य उद्देश्य क्या है, क्यों ये कविता आपके पाठ्यक्रम में शामिल की गई, क्यों ये कविता आपके bihar board के पाठ्यक्रम में, बेटा, जहां पर हम देखते हैं कि bihar board का पाठ्यक्रम अपने आप में एक बहुत सटीक पाठ्यक्रम है। पाठ्यक्रम का चयन करता, जिन्होंने चयन किया है, हम उन सभी एक्सपर्ट्स को, विशेषज्ञों को सादर नमन करते हैं जिन्होंने इतने शिक्षाप्रद पाठों को आपके पाठ्यक्रम में शामिल किया है। चाहे कोई सा भी पाठ देख लीजिए, विक्रमशिला से लेकर दीन बंधु निराला, जो अभी हमने इससे पहले पढ़ा था, पाठ पंद्रहवां था, इतनी भावना प्रधान, इतने अच्छे पाठों की रचना और उनका चयन करना अपने आप में एक नतमस्तक हैं हम उनके समक्ष। अब ये जो khushboo rachte hain haath, इसका भी कोई ना कोई उद्देश्य होगा। बताइए, khushboo rachte hain haath इस पाठ का उद्देश्य क्या है? हम्म, कि हम सभी छोटे-छोटे या जो लघु उद्योग हैं उनके बारे में जान सकें, कि हम सिर्फ लाभ उठाना ही ना जाने कि हमें ये सब मिल रहा है और बस हम लाभ भोगे जा रहे हैं, भोगे जा रहे हैं। उनके पीछे की मेहनत को भी जाने, उसके पीछे लोग कितनी मेहनत करते हैं, कहाँ रहते हैं, कैसा जीवन व्यतीत करते हैं, इसके बारे में भी हम जान सकें, ताकि हम सब अपने मन में इंसानियत के भाव को सर्वोपरि रख सकें, मानवता के धर्म को सबसे ऊपर रख सकें। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ये मनुष्य द्वारा बनाए गए हैं। तो अब हम कहते हैं कि परमात्मा हमारे साथ रहे, तो परमात्मा के बनाए गए धर्म पर, कर्म पर हमें चलना होगा, जो है मानवता का धर्म, जिसके अंतर्गत क्या-क्या है? न्याय, सच्चाई, परोपकार की भावना, दया और करुणा की भावना, सबके प्रति समानता की भावना, ये है मानवता के मूल्य जिन्हें हमने, हमें अपने हृदय में बसाना होगा। हमारे विचार से इस कविता का मुख्य उद्देश्य लघु उद्योग में जुड़े लोगों की परिस्थितियों के बारे में जानकारी देना है, ताकि हम ये जान सकें कि जो भी, चाहे वो छोटी सी कंघी ही क्यों ना हो, जूते चप्पल जो हम धारण करते हैं जिनके बिना हमारा चलना कहीं भी जाना असंभव है, हम तरह तरह के जूते चप्पल लेना पसंद करते हैं, ब्रांडेड ये चाहिए वो चाहिए, है ना, लेकिन वो किसने बनाए, वो रहते कहाँ हैं, हमें उनके जीवन से संबंधित जानकारी भी मिल सके, ताकि कभी वो हमारे सामने आ जाएं तो हमारे मन में उनके प्रति दया का भाव हो, सहायता की भावना हो। यदि वे हमारे सामने कभी हाथ फैलाएं तो हम उनकी निसंकोच सहायता कर सकें कि मैं जो जूते या चप्पल पहना हूं या जो भी मैं उपकरण या प्रसाधन या जो भी वस्तु मैं उपयोग में ला रहा हूं, ये इनकी ही then है। उनके प्रति हमारे मन में संवेदना हो, उनके प्रति हमारे मन में सम्मान हो। तो हमारे विचार से इस कविता का मुख्य उद्देश्य लघु उद्योग में जुड़े लोगों के जीवन और उनकी परिस्थितियों की जानकारी देना है कि किस तरह से वे रहते हैं और हम लोगों के लिए सुविधा सामग्रियों का निर्माण करते हैं। ठीक है, अब है व्याख्या कीजिए। यही इस गली में बनती हैं मुल्क की मशहूर अगरबत्तियां। इन्हीं गंदे मोहल्लों के गंदे लोग बनाते हैं केवड़ा, गुलाब, खस और रात रानी अगरबत्तियां। अब व्याख्या करना होती है जब भी हमें, तो हमें बताना होता है कि ये पंक्तियां कहां से ली गई हैं, इस कविता का या जो भी हमारी पंक्तियां उसका शीर्षक क्या है। साथ ही साथ हमें यह भी बताना होता है कि इसके लेखक या कवि कौन है। फिर जाकर हमें उसका अर्थ बताना होता है। तो क्या आपको पता है कि ये पंक्तियां कौन सी कविता की हैं? बताइए। khushboo rachte hain haath से ली गई हैं, बहुत बढ़िया। अच्छा, हम्म, बताइए इसके कवि कौन हैं? हम्म, अरुण कमल जी, वेरी गुड। आप बताइए कि इसमें कवि ने क्या बताया है।
अब हम देखेंगे कि प्रस्तुत पंक्तियां अरुण कमल जी रचित khushboo rachte hain haath कविता से ली गई हैं, जिसमें लघु उद्योग वाले मोहल्लों, गलियों या टोले की परिस्थितियों को दर्शाया गया है। कौन सी कविता है? khushboo rachte hain haath. कवि कौन है? अरुण कमल जी। इसमें दिखाया क्या है? देखो, लघु उद्योग वाले मोहल्लों और गलियों या टोले या टोले की परिस्थितियों को दर्शाया है कि यहीं इस गली में बनती हैं मुल्क की मशहूर अगरबत्तियां। इन्हीं गंदे मोहल्लों के गंदे लोग, गंदे लोग क्यों कहा है? जिन्हें लोग गंदे, मतलब गंदे लोग समझते हैं कि अरे बदबू आ रही है, अरे वो गंदी बस्तियां हैं, वहां नहीं जाना है। और वही निर्माण करते हैं क्या? मुल्क की मशहूर अगरबत्तियां, जो मशहूर हैं, जो बहुत जिनकी बिक्री होती है, जो लोग बड़े ही चाव से खरीदते हैं, अपने घरों में खुशबू महकाते हैं। तो मुल्क की मशहूर अगरबत्तियां इन्हीं गंदे मोहल्लों के गंदे लोग बनाते हैं। केवड़ा, गुलाब, खस और रात रानी अगरबत्तियां। यह उद्योग जिस गली में होते हैं वह स्थान गंदगियों से भरा होता है। इतनी गंदगी से भरा होता है कि हम सामान्य व्यक्ति तो वहां से गुजरना भी पसंद नहीं करेंगे। यदि वहां से हम गाड़ी से भी जा रहे होंगे, जरा सी हवा आ जाएगी ना दुर्गंध भरी, तो हम एकदम कहेंगे अरे जल्दी चलो, सांस रोक कर जाना पड़ रहा है। लेकिन वो वहीं रहते हैं, वहीं निवास करते हैं, वहीं रहते हुए बूढ़े हाथ, बुजुर्ग हाथ, बच्चों के हाथ, कोमल कोमल युवतियों के हाथ, ना घिसे नाखूनों वाले हाथ, झुर्रियों वाले हाथ, सब के सब यही कार्य करते हैं। कौन सा कार्य? अगरबत्ती बनाने का कार्य। यह उद्योग जिस गली में होते हैं वह स्थान गंदगी से भरा होता है। दुर्गंध से भरे उस स्थान पर रहकर भी लोग अपने हाथों से क्या बनाते हैं? केवड़ा, गुलाब, खस, रात रानी इत्यादि सुगंध युक्त अगरबत्तियों का निर्माण करते हैं, जो खुशबू बिखेरती है। समझ में आया? तो आपसे मैंने यही प्रश्न किया है कि आप कौन-कौन सी अगरबत्ती इस्तेमाल करते हैं और कौन-कौन सी अगरबत्तियों के आपने नाम सुने हैं, मुझे जरूर बताइएगा। साथ ही साथ मुझे ये भी बताइएगा कि और कौन-कौन से ऐसे और कौन-कौन सी ऐसी वस्तु हैं जिनका इस्तेमाल तो हम करते हैं, लेकिन संभवतः या शायद हमें नहीं पता है कि उन्हें बनाता कौन है।
आपके घरों में और कौन से सामान, जैसे आपसे मैंने सबसे पहले प्रश्न किया था कि आज मुझे ये बताएंगे कि आप रहते कहाँ हैं, कौन से एरिया में रहते हैं, कौन से गांव में रहते हैं, वहां से स्कूल कितने दूर है, आपको पैदल स्कूल जाना पड़ता है या स्कूल की गाड़ी या बस आपको लेने आती है, या फिर बहुत सी कठिनाइयों का सामना करते हुए आपको विद्यालय जाना पड़ता है। साथ ही साथ वहां पढ़ाई का क्या माहौल है, magnet brains के माध्यम से आप किस तरह से शिक्षा को प्राप्त कर रहे हैं, magnet brains से पढ़कर आपको कैसा लग रहा है, जिसमें आप सबको पता है कि सातवीं से बारहवीं तक के सभी विषय पढ़ाए जाते हैं एकदम फ्री। तो आप सभी के अनुभवों को मैं जानना चाहूंगी और ये भी जानना चाहूंगी कि आपने और कौन-कौन सी ऐसी वस्तुओं का इस्तेमाल किया है जिनका ये नहीं पता कि क्या पता कहाँ बनती होंगी। मान लीजिए हम वाटर किचन में जाएं, किचन में बहुत सारा सामान है, ठीक है, तो कुछ सामान तो ऐसा रहता है जो खेतों से उपलब्ध किया जाता है, अर्थात किसान उसके पीछे हैं, किसानों की मेहनत। जैसे हम शुरुआत करें रोटी अर्थात आटा या गेहूं से, खेतों में है, दाल चावल ये सब खेतों में है। और बताइए, जीरा राई छोटी छोटी ये भी हमारा खेतों में है। और क्या ऐसी वस्तुएं हैं किचन में जो खेतों में नहीं पाई जाती हैं, छोटे छोटे उद्योगों में जिनका निर्माण किया जाता है, बताएं मुझे, बताइएगा, अपने अपने विचारों को मेरे साथ व्यक्त कीजिएगा। अब हम चलते हैं तीसरे प्रश्न पर। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। का है, उभरी नसों वाले हाथ का क्या अर्थ है? उभरी नसों वाले हाथ, नसें, नस तो समझते हो ना, कब उभरी हुई सी नजर आती हैं? जब बुढ़ापा आ जाता है, जब सभी झुर्रियां हो जाती है स्किन में और जो हमारी जो स्किन है या जो त्वचा है वो पूरी तरह से सिकुड़ जाती है, तब नसें उभर आती हैं। तो यहां पर उभरी नसों वाले हाथ का अर्थ है बूढ़े लोग, बच्चों से लेकर बुजुर्ग लोग सभी शामिल हैं ये अगरबत्तियों का निर्माण करने में, ठीक है। पीपल के पत्ते से नए नए हाथ का क्या अर्थ है? यहां पर पीपल के पत्ते से नए नए हाथ हाथ का अर्थ है नन्हे नन्हे बच्चों के कोमल कोमल हाथ। पीपल के पत्ते से नए नए हाथ। जब पत्ते आते हैं किसी भी वृक्ष में, और पीपल के पत्तों का क्यों कहा है? क्योंकि सबसे बड़ा सबसे बुजुर्ग प्रकृति में पीपल के वृक्ष को माना गया है, तो बुजुर्ग हाथ भी हैं, फिर उनके जो बच्चे हैं वो भी इसके साथ हैं, ठीक है। तो यहां हुआ नन्हे नन्हे बच्चों के कोमल हाथ। अगला प्रश्न है, अमीरी एवं गरीबी के खाई को कैसे पाटा जा सकता है? पाटा जा सकता है मतलब कैसे भरा जा सकता है, बताइए। क्या इसके भरने का कोई उपाय है?
अपने सुझाव दीजिए। तो अमीरी और गरीबी अर्थात अमीर और गरीब के बीच की खाइयों को हम साम्यवाद के द्वारा भर सकते हैं, सद्भाव के द्वारा भर सकते हैं, जिसके अंदर अमीर लोग गरीबों की मदद देकर उनके उन्नति में सहायक बन सकते हैं। हमारा जितना सामर्थ्य हो हम उनको कुछ दे सकते हैं, कपड़े, लत्ते, खान पान की वस्तुएं, जिससे कम से कम जो वो कमाते हैं उनको पहनने ओढ़ने के उसमें साधनों में तो खर्च ना करना पड़े। सरकार भी गरीबों के रोजगार युक्त करने के लिए यथोचित मदद करें, गरीब लोगों को रोजगार प्रदान करें तो गरीबी अमीरी के बीच की खाई को पाटा जा सकता है, गरीबी और अमीरी की खाई को भरा जा सकता है। लेकिन हम ये भी देखते हैं कि किस तरह से विषमता समाज में व्याप्त है। अमीर और अमीर होते जा रहे हैं और गरीब और गरीब। इसके पीछे क्या है? स्वार्थ सिद्धि। बिल्कुल स्वार्थी होकर मनुष्य भूल जाता है कि हम इंसान हैं और जब हम चले जाएंगे तो हम ये कुछ भी साथ में नहीं ले जाने वाले हैं। कर्म अच्छे करेंगे, सदकर्म करेंगे, सदकर्म ही हमारे साथ जाएंगे। जीवन का कोई भरोसा नहीं है। जन्म हुआ है तो मृत्यु निश्चित है, लेकिन उसके बावजूद भी व्यक्ति लोभ, मोह, लालच के दलदल में ऐसे धंसता चला जाता है कि वो मनुष्य को मनुष्य नहीं समझता। तो मेरे प्यारे बच्चों, ये सीख जो कि हमेशा मैं आपसे कहती रहती हूँ कि अपने मन में मानवता की भावना को सबसे ऊपर रखना। धन कमाना इतना मुश्किल नहीं है जितना अच्छा इंसान बनना मुश्किल है। तो आपको अच्छा इंसान बनना है। इंसान अर्थात इंसानियत की भावना को मन में बसाकर रखना है। आशा करती हूँ हर एक प्रश्न को आपने बहुत ध्यान से सुना है, समझा है और इस कविता से संबंधित अर्थात khushboo rachte hain haath जो कि अरुण कमल जी ने लिखी है, इस कविता से संबंधित कोई भी प्रश्न, चाहे किसी भी प्रश्न का आपके समक्ष कोई भी प्रश्न आ जाएगा तो इसका उत्तर देने में आप भली भांति सक्षम होंगे। इन्हीं आशाओं के साथ मिलते हैं अगले Video में, तब तक के लिए नमस्कार।